गोरगपुर जिले में रविवार को कोई नया कुरोना संक्रमित मरीज नहीं मिला है कुरोना की दूसरी लेहर में यह दूसरी बार है कि गोरगपुर जिले में कोई नया कुरोना संक्रमित मरीज नहीं मिला है इसके बाद से जिले में संक्रमितों की संख्या 69,354 हो गई है इनमें 847 की मौत हो चुकी है 58,475 लोग स्वस्थ हो चुके हैं जबकि active case 32 हो गए है इस संबंद में CMO डॉक्टर सुधाकर पांडे ने लोगों से विशी सावधानियों को बरतने की अपील भी की है दोगरच की दूरी मास्क है जरूरी समाजिक दूरी का करेपालन अपनी और अपने परिवार को बनाया स्वस्त और सुरक्षित स्यमो डॉक्टर सुधाकर प्रसाद पांडे ने बताया कि इस बीमारी से बचने के लिए विशीय सतर्कता बरतनी होगी और लोगों को फिर भार से बचते ह मास्क का इस्तमाल करना होगा जब तक करोना की वैक्सीन सभी को नहीं लग जाती तब तक मास्क ही सबसे बड़ा हथियार है